बहुती सुन्दे प्लांट लगता है इसकी लीव्स देखे कितने डाउंड है और इस राउंड शेप की लीव्स की वज़े से ही इसको पैनी वाट कहा जाता है या डॉलर प्लांट क्योंकि इसकी जो शेप है वो एक डॉलर या एक कोईन के जैसी है और यह बहुत इजी टू ग्रो प्लांट्स है यह वाले प्लांट जो है यह पानी में अच्छे से ग्रो क करते हैं यह एक एक एक्वेटिक प्लांट है एक्वेटिक प्लांट का मतलब कि यह पानी में अच्छे से ग्रो होता है यह पर इसको हम जो है अब सॉयल में भी लगा सकते हैं और उसमें यह है कि अगर हम सॉयल में इसको लगाते हैं तो इसको हमें जो है पानी जो है जहां पर हलकी धूप आती है दिन की 3-4 घंते की महां पर भी आप इसको लगा के रख सकते हैं अगर हम गंबले में लगाते हैं तो इसको जो है हम एक पोशन गार्डन सोयल का उसमें एक पोशन ही हम कंपोस्ट डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे कोकोपीट कोकोपीट इसलिए जालते हैं कि कोकोपीट मॉश्यर रखता है अपने अंदर इमें एक बार कोई लिक्विट फेटिलाइजर दे सकते हैं फाँ सचyy के बंवर्स तो इसमें किसी कंपोस्ट की भी जरौती है वह पानी में जब चलते ब्लाट तो अपने आप पानी से ही अपने मिनरल्स लेते रहते का इसको कैशे ग्रो करते है उल्य आँडे stretch कangi तो यह निकल जाएगा और इसी को हम लगा देंगे तो यह यहां से इसके रूट से है ऐसे अगर अपने कटिंग नहीं करने तो एसे तीस भी इसको लगा सकते हैं मित्ती में और पानी में लेकिन मैं भी सबकी इनकी कटिंग्स करकर के लगा रही हूँ इसे यह मैंने लगा रही हूँ इन प्लांट्स को हम इंडूर भी लगा सकते हैं इंडूर रखे वे भी प्लांट्स है बहुत हैं बहुत अच्छे लगते हैं अगर आप एक्वेटिक प्लांट्स लगाना चाहते हैं तो यह प्लांट्स बहुत ही अच्छा और इजी टू ग्रो होदे वाला प्लांट्स है इन प्लांट्स को पार्शल सनलाइट की जरूरत है पानी इसमें हर समय पानी होना चाहिए या तो यह पानी में लगे होएं अगर पानी में नहीं हैं मिटी में हैं तो इसमें जो गमले में पानी हमेशा रहना चाहिए तो यही था आज के लिए होप आपको ये वीडियो ये वाला प्लांट पैनी वाट अच्छा लगा है तो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कर दिजे शेर कर दिजे और सब्सक्राइब कर दिजे थैंक ये सो मच पर वाचें बाई बाई टेक केर